स्वागत है आपका आपके अपने चैनल ADITYA MOTORIDE में और आज हम बात करने वाले हैं आठ ऐसी upcoming bikes के बारे में जो कि कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा फैक्टर 125। ये एक एंट्री लेवल की कम्यूटर बाइक है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर होने वाली है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक है वो प्राइस के हिसाब से बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया लुक्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। अगर बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलेगी, पीछे आपको मिलेगी बल्ब इंडिकेटर्स और बल्ब टेल लाइट आपको इस बाइक में ऑफर होने वाली है। बाइक का जो लुक है वो सच में बहुत ही शानदार है। अगर इंजन की बात करें तो इस बाइक में आपको मिलेगा 124 सीसी का एयर कूल्ड इंजन, जिसमें आपको 11 बीएचपी की पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इस बाइक में आपको नंबर ऑफ 5 गियर्स मिलने वाले हैं। बाइक में दोस्तों यहाँ पर आपको एनालॉग और डिजिटल दोनों का ही कॉम्बिनेशन वाला मीटर मिलेगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, पीछे आपको डबल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा। यहाँ पर फ्रंट में जो डिस्प्ले है वो आपको 245 mm की मिलेगी और इसमें आपको यामाहा की यूबीएस सिस्टम मिलेगा ब्रेकिंग के लिए, तो जो स्किड वगैरह होने के चांसेस होते हैं वो यहाँ पर इस बाइक में आपको थोड़ा बहुत कम देखने को मिलने वाले हैं। तो ओवरऑल कम प्राइस में बहुत ही बढ़िया फीचर्स और बहुत ही बढ़िया लुक्स के साथ में यामाहा की फैक्टर आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर टू पर आती है Honda C B one fifty R. ये बाइक यहाँ पर आप सबको पसंद आने वाली है। नेक्ड कैटेगरी में ये बाइक आती है। इसकी प्राइसिंग रहेगी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के तकरीबन। जो बाइक का लुक है वो बहुत ही शानदार है। इसका जो सिटिंग पॉस्चर है वो अपराइट है और आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस बाइक में ट्रैवल कर सकते हो। अगर यहाँ पर बात करें इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको मिलेगा एलईडी हेडलाइट, पीछे आपको मिलेगी एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स हो सकता है कि इस बाइक में आपको मिले, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर होंडा कंपनी कंजूसी नहीं करेगी और आपको इस बाइक में एलईडी इंडिकेटर्स मिल जाने वाले हैं। अगर बाइक के इंजन की बात करें तो बाइक में आपको मिलेगा 149 सीसी का liquid cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 21 बीएचपी की पावर और 17 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर्स 6 मिल जाने वाले हैं। बाइक में दोस्तों आपको ऑल डिजिटल कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको मिल जाने वाला है। फ्रंट में आपको यूएसडी फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे, हो सकता है कि INDIA में आए तो आपको टेलीस्कोपिक मिल जाए और पीछे आपको मोनोशॉक अब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाने वाला है। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी तो नवंबर 2022 तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है hero karizma xmr। ये बाइक अपने ज़माने की सबसे पहली फुली फेड बाइक थी जिसने भारतीय बाजार में तहलका मचा दिया था और अब वापसी ये बाइक भारतीय बाजार में तहलका मचाने आने वाली है। अपने नए नाम के साथ ये बाइक आएगी जो कि है XMR। बाइक का जो लुक्स है वो यहाँ पर बहुत ही शानदार होने वाला है। इस बाइक की लीक्ड इमेजेस भी सामने आई है और हीरो ने इसकी टीज़र वीडियो भी यहाँ पर निकाली है, जिससे पता लगता है कि आपको बहुत ही स्पोर्टी बाइक यहाँ पर देखने को मिल जाने वाली है। बाइक की प्राइसिंग की बात करें तो one lakh sixty thousand rupees से ये बाइक चालू होगी। यहाँ पर जो लुक्स है बाइक का वो यहाँ पर बहुत ही शानदार होने वाला है।
आपको स्प्लिट सीट्स इस बाइक में मिलेगी। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेगा, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन यहाँ पर मिलने वाला है। क्लिप ऑन हैंडल बार्स आपको इस बाइक में मिलेंगे, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल। अगर इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 210 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 20 bhp की पावर और 17 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको नंबर ऑफ सिक्स गियर्स मिल जाएंगे। तो डुअल चैनल एबीएस भी यहाँ पर आपको इस बाइक में मिलेगा। तो ओवरऑल जो फीचर्स हैं वो इस बाइक में आपको बहुत ही शानदार मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अगस्त एंड 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है यामाहा एम टी वन ट्वेंटी फाइव। ये एक एंट्री लेवल की नेकेड स्ट्रीट sports bike होने वाली है जो कि के टी एम ड्यूक वन ट्वेंटी फाइव को टक्कर देगी। एक लाख तीस हज़ार रुपये से ये बाइक चालू होने वाली है। बाइक का जो लुक है वो यहाँ पर आइडेंटिकल रहेगा अपनी एम टी फिफ्टीन से, वैसा ही कुछ इलेक्ट्रिकल सेटअप भी आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। अगर बात करें इस बाइक के इंजन की तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सी सी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको चौदह बी एच पी की पावर और ग्यारह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स इस बाइक में आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में यहाँ पर आपको ऑल डिजिटल कंसोल मिलने वाला है। इस बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस भी मिलेगा। यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर ऑफर कर दी जाएगी और जो बिल्ड क्वालिटी बाइक की वो भी यहाँ पर बहुत ही बढ़िया हो जाने वाली है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाले हैं। जो टायर साइज़ रहेगा वो यहाँ पर एम टी फिफ्टीन जो आती है उससे थोड़ा छोटा रहेगा, तो आपको माइलेज जो है ना वो अच्छा यहाँ पर मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 तक ये हम भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है होंडा सी एल टू फिफ्टी। ये एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी दो लाख रुपए। बाइक का जो लुक है वो यहाँ पर बहुत ही शानदार है। जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, तो आप दो लोग आराम से इस बाइक में ट्रैवल करने वाले हो। जो बाइक का एग्जॉस्ट का पोजीशन है, मतलब जो डिज़ाइनिंग है वो मुझे यहाँ पर डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आई है। बाइक में आपको मिलेगा टू फोर्टी नाइन सी सी का liquid cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 23 बी एच पी की पावर और 22 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाने वाला है और नंबर ऑफ गियर्स आपको इस बाइक में छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाने वाले हैं। हाँ, मैं जानता हूँ कि इस प्राइस सेगमेंट में यूएसडी मिलना चाहिए, लेकिन अब जैसा कंपनी ने प्लान किया है उसी हिसाब से ये बाइक चलने वाली है। पीछे आपको मिलेगा monoshock suspension, dual channel ABS और डुअल डिस्क ब्रेक आपको इस बाइक में ऑफर कर दिए जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर सिक्स पर आती है यामाहा फेजर 150। ये एक नेक्ड कैटेगरी की 150 सीसी की बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी वन लाख टेन थाउजेंड रुपीज़। जो बाइक का लुक्स है वो यहाँ पर बहुत ही शानदार है। जो टैंक पर काउल है वो यहाँ पर पूरी कोशिश करता है बाइक को एक स्पोर्टी लुक देने की। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस बाइक में ट्रैवल कर लोगे। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और बल्ब इंडिकेटर्स इस बाइक में आपको ऑफर कर दिए जाने वाले हैं। अगर बाइक के इंजन की बात करें तो बाइक में आपको मिलेगा 150 सीसी का air cooled single cylinder engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स आपको इस बाइक में छः मिल जाने वाले हैं। एनालॉग और डिजिटल का इंस्ट्रूमेंट कंसोल यहाँ पर आपको ऑफर कर दिया जाएगा। पीछे आपको मिलेंगे डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन और सामने आपको टेलीस्कोपिक मिलेगा। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक मिल जाने वाला है। और यहाँ पर आपको यामाहा की यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, तो बाइक स्किड वगैरह होने के जो चांसेस है वो भी यहाँ पर कम रहेंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो दोस्तों नवंबर 2023 तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर सेवन पर आती है होंडा जीनियो। ये एक दरअसल स्कूटी है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एट्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। स्कूटी का जो लुक्स है वो यहाँ पर बहुत ही शानदार है। आप आराम से कंफर्टेबल होकर स्कूटी को ट्रैवल कर लोगे, मतलब राइड कर लोगे। और जो स्कूटी के इलेक्ट्रिकल्स हैं, सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलेगी, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट मिलेगी और बल्ब इंडिकेटर्स आपको इसमें ऑफर हो जाने वाले हैं। सामने आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलेंगे और 12 इंच के ट्यूबलेस अलॉय व्हील्स आपको इस स्कूटी में ऑफर कर दिए जाने वाले हैं। इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 110 सीसी का एयर कूल्ड इंजन, जिसमें आपको 8.85 bhp की पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाने वाला है। और गियर वगैरह तो होता नहीं स्कूटी में, सीवीटी के ट्रांसमिशन में ही ये आती हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये स्कूटी कब तक लॉन्च हो जाएगी, और हाँ इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी मिल जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये स्कूटी कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये स्कूटी कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये जो बाइक है ये इंडोनेशियन मार्केट में बहुत ज़्यादा फेमस है और अभी ये बाइक बहुत ही जल्दी भारतीय बाज़ार में भी लॉन्च होने वाली है। एक लाख चालीस हज़ार रुपये ये बाइक की कीमत रहेगी। अगर बात कर लेते हैं इस बाइक के लुक्स की, तो बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही स्पोर्टी और मस्कुलर है। स्प्लिट सीट्स आपको यहाँ पर मिलती है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको इस बाइक में मिलेगा। सामने आपको एलईडी डीआरएल और एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा। पीछे आपको एलईडी इंडिकेटर्स और एलईडी टेल लाइट इस बाइक में ऑफर की जाएगी। इस प्राइस सेगमेंट में आपको इतने अच्छे इलेक्ट्रिकल्स और दूसरी बाइक कंपनी नहीं देती है, जो कि कीवे यहाँ पर आपको ऑफर कर रही है। 125 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन आपको यहाँ पर मिलेगा, जिसमें आपको 15 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स आपको इस बाइक में 6 मिल जाने वाले हैं। सामने आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। इंडोनेशिया मार्केट में आपको यूएसडी मिलता है सामने, लेकिन जब इंडिया में आएगी तो कॉस्ट कटिंग करने के लिए आपको टेलीस्कोपिक ही मिलने वाला है। सिंगल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में अवेलेबल करवा दिया जाएगा और दोनों ही व्हील्स पर आपको डुअल डिस्क ब्रेक मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताना कि इन आठ बाइक्स में से कौन सी बाइक को आप लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.